हेलो एबरीवन वल्कम बैक टो यर ओन चैनल साइंटिया आई होब तुसी सारे वदियां होंगे एंतोडी प्रिप्रेशन्स एक्जाम दियां अच्छियां चल रही है ने हां जी आज आप जो सीरी स्टार्ट किती है पीटट एक्जाम दी उसनों कॉंटिन्यू करांगे अपन अज अपा सेकिंड पार्ट दी गल करांगे जिननने पार्ट वन नहीं देख्या पहला वह पार्ट वन देख्लें सो देट उन्ननों पार्ट सेकिंड समझन दे विच कोई भी प्रॉब्लम ना आवे उन्ननों वी कंसेप्ट क्लियर हो जान ठीक है जी एंड अगर तुसी चै स्टार्ट कर दें जो अज सता टॉपिक है हां जी अज अपा गल करांगे साउंड दे विच अपाने लास्ट टाइम गल कर ली सीगी ट्रांसवर्स वेव दी या लोंगिट्यूडनल वेव दी लास्ट टाइम अपा वेव बारे पढ़ रहे सी जो टॉपिक सीगा क्लियर अगर आप गल करिये क्रेक्टर स्टिक्स जोगों से विच हुन दियाने कुछ उसनों पढ़ांके मतलब की की आज़ाने जी में वेव लेंथ सेकेंड वन एम्प्लिट्यूड थर्ड है अपने को फ्रिक्वेंसी एन फोर्थ टाइम पिरियड होर भी हैं अपपा अग्यागे करांगे पहला आप इनना चाहरा नों डिसकस कर लेने हैं ठीके जी सब तो पहला अगर आप गल करिये वेव लेंथ एंट एम्प्लिट्यूड दी सब नों डिसकस करांगे सब तो पहला वेव लेंथ एंट एम्प्लिट्यूड दीकल कर दें वेव लेंथ नों अपपा कहा देने हैं तरंग दी लंबाई पंजाबी दे विच इमें तांद असे हैं कई पंजाबी दे विच भी कर दें ते नेम तो भी बहुत कुछ क्लियर हो रहा है क्लियर तब वेव लेंट पहला इंग्लिश देख दे हैं उसनों कहनदे है जो डिस्टेंस ट्रेवल कित्ता जंद है बाई अवेव द्यूरिंग वन कम्प्लीट ओसिलेशन कर दो एक कम्प्लीट ओसिलेशन जदो हो जान दिये एक कम्प्लीट ओसिलेशन दे विच किन्नी दूरी वेव दे दुवारा तै कित्ती गई है उसनों आपा क्या दन्या वेवलेंथ जिमें हुन एजदे विच देख जा वेव एथो स्टार्ट होई है एथे तक एक कम्प्लीट वेव है जदो है जिन्नी एक डिस्टेंस जदेंस तै कित्ता गया डवारा एक ठरांग द द वारा उसनों आपा की का दन्या वेवलेंथ या तरांग दी लमबाई के दन्या छीक है जिन्नी दूरी तै कित्ती गईया ते इसनु अगर आपा गल करिए wavelength दा symbol की अपने को lambda इसनु एस तरीके नारी लिखे आ जान्द है इदा wavelength दा symbol है ते होर अगर आपा गल करिए इस दी SI unit wavelength नो किस दे विच माप्या जान्द है meter m दे विच clear wavelength समझ आया I hope समझ आ चुक्या next आपा गल करांगे amplitude दी की amplitude की उन्द है इत्थे लिख दिनिया में amplitude amplitude दा मतलब है maximum displacement पंजाब बीच मैं बोल दया करूंगी ठीक है जी तांकी तो अनू concept समझ आवे maximum displacement उन्द है जड़ा wave दा कित्थों ओदे mean position दा from its mean position उसनों आपा की के दिनया amplitude छीक है clear amplitude दा मतलब की है जदो किसे वी कांदे मद तो मद स्थीती तो इक पासे नू जड़ा वाद तो वाद विस्थापन हुंद है उसनों आपा की के दिनया amplitude जिवनिया सब तो ज़दा उपर जा रही है अगर maximum displacement होगी इसनों आपा की के दिनया amplitude के दिनया ठीक है जी amplitude दी भी SI unit की हुंदी है meter meter दे विच देख दें इस तो अलावा जो amplitude है एक किसते डिपेंड कर दिया frequency आप अग्ये पढ़ांगे मैं तो नों चार दस्यां सी उस दे विची को frequency भी सी जिनों पन जब बिच आब विर्ती के आ जानदा है तो amplitude किसते डिपेंड कर दिया frequency थे clear होया दोनों terms I hope समझ आ चुकी है clear जी में होना पगल करिये amplitude दीता होगी next पगल करिये frequency दी frequency क्यों दिया थर्ड अपने को चीज है frequency frequency नो पन जब बिच आ विर्ती केंदे है इस तरीक के ना clear तो देखो frequency क्यों दिया जिन्निया number of oscillations होई याने oscillations तो आनों पता ही है number of oscillations एक वेव दे दवारा जिन्निया number of oscillations होई याने किन्ने वीच एक सेकेंड दे वीच एक सेकेंड दे वीच एथे मेन वान सेकेंड है वान सेकेंड दे वीच जिन्निया number of oscillations होई याने उसनू आपा की क्या दने frequency या विर्ती एक सेकेंड दे वीच जिन्निया कमपन होई है उतों पंचाब्भी ते वीच कंपन, जिननी कंपन होई हैं ने, 1 सेकन दे वीच उना की किया दन्याप आँ ओ डिल्ठी या फिल फ्रिक्वेंसी, जी मैं F ते ना लिखे हैंदा है, इस दी SI unit की हुंदी है, hearts, H to Z, M लिखे हो जानदा है, clear, इस तो इलावा अगर frequency दी फॉर्म उले दी गाल करीज आवे, तो कीन दी है, किन्निया number of vibrations हो याने, पर युने time, जर्ण time है, ओ किया अपने कोल second दे विच, मतब एक seconds दे विच, किन्निया अपने कोल की हो याने, vibrations हो याने, उसनों आपकी क्या दन्या, frequency क्या दन्या, number of vibrations divided by time, जो time किया, ओ second दे विच है, क्योंकि अपने कोल की दी गाल किती गी है, second दी गाल किती गी है, हुन human ear the frequency किन्नी हुन दिया, मतलब किन्नी एकाई हुन दिया, मतलब किन्नी सुन पान देने, ओन दिया, 20 hearts to 20,000 hearts, इस दे विचकार किया, अपनी जो year है, ओ audible है, सुन पान दे, clear हुई है, I hope तो अन्नों तिजी भी समझ आ चुकी है, next आपका गाल करांगे time period दी, fourth, ये third जी, fourth है आपने को time period, पंजाबी दे विच आवर्त काल, देखो time period कि उन्द है, time period दा मतलब है, इक वेव नूं complete हों दे विच, मतलब one oscillation दे विच, किनना time लग गया, इक oscillation complete करन दे लई, वेव नूं किनना time लग गया है, ठीक है, एक वेव ने किनना time लेया है, उसनों अपा की कहा दने है, time period कहा दने है, clear, किसे एक पूरे कमपन दे लई, पंजाबी दे विच, जिनना समय लग गया है, उसनों अवात काल के आजन दे, हुना अपन पते है, एक pendulum तुस देखे है, यह होना हाना, इसनों के में लिख दे है, capital T, देना, डिनोर्ट किता चन्द है, ते इन्हों measurement second दे विच, एधी SI unit की आपने को second, clear, ए चीज़े समझ आई तो अनू, next अगर आपा गाल करिये, next तो अनू, topic जो मैं दस्ती है, ओ है अपने को velocity of wave, velocity, velocity of wave, हुँझे डिविलोस ची है न, मतलब पंजाबी दे विच वेग क्या दन दने, तरंग दी wave कहलो, ओ किस ते depend कर दी है, यह दो चीज़ना दे depend कर दी है, इक ते depend कर दी है, frequency ते, एंड इक डिपेंड कर दी है, wavelength ते, मतलब किनना टाइम लग गया है, वेवलेंद किनने ओधी लंबाई होगी, और frequency के हुझे अपने को, frequency मतलब जिननी ओस दे विच पंजाबी चीज़ना दने, पंजाबी चीज़ना दने आपना, मतलब एक सेकिंड दे विच किनना अपने को, उसने कमपन किते हैं, किननी गिंती दे विच किते हैं, ओनों के अधिन देने frequency, ता इनना दोनना चीज़ना दे की कर दी है, डिपेंड कर दी है, अपनी velocity, ता हुन एज़ना मेन किया, देखो, अगर गाल किती जावे, ता इनना दोनना दी multiply, मतलब किसे भी मेडियम दे विच, जो वेव दी, frequency है, अते wavelength है, इनना दोनना दी, जो तो multiply कर दे हैं, ता आपनू की पता लग दी है, velocity पता लग दी है, मतलब velocity किसे इक्वल आज़ना दी है, frequency into wavelength, जीननों किदे ना लिखे आज़ना है, lambda दे नाल लिखे आज़ना है, अपनू पता है, clear? अगर तो तुसी किया है, कोई भी चीज निकाल सकते हैं, अगर तो आणू wavelength पुच्छी की, तुसी O निकाल सकते हैं, अगर तो आणू velocity पुच्छी की, O निकाल सकते हैं, अगर तो आणू, मतलब कोई भी चीज, velocity, wavelength and frequency तिनना दे विच्छो किया, कोई भी चीज अगर पुच्छी जान दे, तुसी इसली निकाल सकते हैं, एदा मतलब यह है, जो अपने कोई, frequency ते velocity हैं, एक इने कदुज़े दे, directly proportional ने, clear? एक इने कदुज़े दे, directly proportional, velocity वदूगी ता frequency वदूगी, दोने चीज जा, जी में हुन एस ते ही तो अनो, numericals की में बन दे, देखो न, अगर अपन numericals दिगाल करिये, तक कि इस तरिके नाल तो अनो, numericals आन दे, जी में कोईशन ले लो, find the wavelength of a wave, traveling at 20 meter per second at a frequency of 5 hearts, frequency किनने है 5 hearts, पता की करनी है अपने wavelength पता करनी है, ठीक है जी, अनो मैं फोर्मूला तो अनो हूने करवाया है, velocity की ते, इक्वल सी frequency इंटू लेम्डा, wavelength लेम्डा अपने find out करनी है, ठीक है, लेम्डा उस साइड रह गया, कि या गया velocity by frequency, velocity किनने दित्ती होए तो अनो 20 meter per second, उसी units तो पता लगाने, 20, अपने को फ्रिक्वेंसी किनने 5, answer किनना गया 4 meter, क्योंकि अपने wavelength की ते, मेजर कर दिया हो, meter दिविछ, ता अ तो अड़ा की होगया, answer, इस तरिक्के नाल तो अनो numerical बनाँगे, छीक है, velocity दी unit पता है, meter per second, and frequency दी पता है, hearts, ता इस तरिक्के नाल तो अनो question, कुछ वी बन सकते है, ता ओदेली तुसी की रहना है, ready रहना है, I hope तो अनो एवी चीज कंसेप्ट क्लियर हो चुकी, जेरह टॉपिक सीगा, velocity of wave, clear, next अपने टॉपिक दिगल करनी है, ओ होगी या अपने को, crust and truff, crust and truff, क्योंकि अगले टॉपिक उस्ते depend करते हैं, देखो एक की हुन दे दोनो, ए वेव तो समझ आओगी, आग मानलो मैंने कोई वी वेव बना ली, आग कोई वी वेव है, ठीक है, हुन इस दे विच अगर गालक इत्ती जावे, जो तो highest part हुन दे किसे वेव दा, जिमिया highest part है, इसनू अपना की क्या दिनने है, crust, highest part नू अपना की क्या दिनने है, crust क्या दिनने है, जेड़ा lowest part हुन दे नीचे वाला, उसनू अपना की क्या दिनने है, truff, highest part नू crust क्या दिनने है, ते जेड़े मतलब उपपर जनदी है, ते जेड़े नीचे वाला पाठ हुँद है, उसनू अपा की कर दन्या, ट्रफ कर दन्या ए वी तो आनो पता होना चाहिद है, क्रस्ट की हुँद है ते, ट्रफ की होन दे, ए चीज ग्लियर होई, क्योंकि अग्जे मैं यूज करूँग sound दिया टू टाइप संदिया ने audible and inaudible एक ultrasound भी हों दिया ओवी में दस सुंगी सब तो पहला गाल कर देया audible दी audible sound मतलब जो human ear सुन पांद है human ear देले गाल कित्ती जन दिया जो आपा नू की है सुनाई दिया उसनों आपा कहा देने है audible sound इसदी range हुन दिया 20 hearts to 20,000 hearts 20 kv आ सकता है कि एदा मतलब 1000 ही हुन दिया hearts छीक है एदा मतलब आपा सिरफ एदे विचकार वाली sounds नो सुन पाने है यही लिख्या हुए है जो human दवारा सुनी जान दिया उनों audible किया जान दिया इसदी range इन्नी हुन दिया and इसदी mean वाली मतब सेंटर वाली आपा सुन पाने है हुन अगर गाल किती जावे in audible sound दि in audible इन दा मतलब क्योंगे जेडी आपा नहीं सुन पान दे जो human दवारा नहीं सुनी जान दी ठीक है human ear accept नहीं कर पान दे उसनों ओ sound आपा in audible क्या दने है इसदी जड़ी frequency हुन दिया ओ less than किस तो हुन दिया 20 hearts तो अगर frequency less than 20 hearts हो वे उसनों infrasound या infrasonic क्या जन दे clear क्योंकि आपा ते दे विचकार सुन दे इस तो जिली भी cut होगी ओ infrasound हो जोगी जो 20,000 hearts तो जादा होगी उसनों आपा की क्या दने है ultrasound क्या दने है जड़ी बहुत जादा होगी जोड़ी frequency more than 20,000 होगी मतलब इस तो बाब ता इक की बान गया अपने को यह ते देखो नीचे इक की बान गया टेबल इस तरीक के नाल बान गया वेड जो तो 20 hearts 20,000 hearts 20 mega hearts दे उस तो उपर इस दे विचकार वाली 20 hearts to 20,000 वाली audible है humans दे ले इस तो नीचे वाले नूँ अपा infrasound के दिनने है जो elephant सुन लेंदे है जड़ी इस तो उपर हुन दे है ओ अल्ट्रा साउंड हुन दे है जो कि या bats सुन लेंदे है या dogs सुन लेंदे है ओ अल्ट्रा साउंड ते इस थ्री टाइप्स दे अपने को sound सुन दे है फोर लगा लो audible, inaudible inaudible दे विच दो आजान दे एक infrasound आजान दे एक अल्ट्रा साउंड आजान दे clear हो या I hope ए कंसेप्ट भी तो नूँ clear हो गया audible ते inaudible clear ठीक है जी I hope तो अनू टॉपिक समझ आ रहे है मैं एक चीज तो अनू राम दे नाल मतलब ताकि तो अनू कोई भी डाउट ना होवे जे कोई डाउट होए तो तुसी मैंनू easily पुछ स़र दे next आप आप टॉपिक करांगे कुछ होर करेक्टर स्टिक्स ने जड़िया sound दिया उनना बरे पढ़ांगे एक चार्ट दे थरू जादा clear होगा हाँ जी ठी हुंदिया में ली loudness, pitch and quality तिन हुंदिया ने ठीक है loudness, pitch and quality जेरी loudness है पहला मेरा अपा सुन लेने फिर अपा पढ़ भी लवांगे इनना ने की किया जेरी loudness है एक इसते depend कर दिया amplitude ते किसते depend कर दिया amplitude ते depend कर दिया चीक है जी जिनना ज़ादा amplitude होगा उननी ही ज़ादा आवाज होगी मतलब sound उननी ज़ादा होगी मतलब loudness होगी clear clear होया मतलब या फिर वोकल कोड़ी जिननी लंबाई हों दिया उननी ही उच्ची की होगी sound होगी loudness होगी जी अपने को low amplitude है amplitude काट है ता soft sound हो जोगी वी हलका हलका बोल दे कोई ठीक है soft sound ता इनना ने की किया ओ विया पर रीड कर लेन्या होन loudness is response of ear to sound loudness प्रपोर्शनल किस दे amplitude दे किसे भी body दे जो वाइब्रेट कर दे साउंड होई प्रड्यूस करोगी इनना confuse नहीं होना जिनना जादा amplitude उननी जादा loudness जिनना कट amplitude उननी कट sound soft sound दिखाया देखो high amplitude है ता sound उच्ची जाओगी का temperature है ता sound कियो जोगी feeble मतब कट हो जोगी soft हो जोगी loudness clear होया next कल करेंगे pitch दी pitch डिपेंड कर दिया frequency दे किस दे डिपेंड कर दिया frequency दे मतब तिखा बन pitch ता मतब मतब तिखा बन जिननी जादा frequency उननी जादा pitch जिननी कट frequency पहला मैं ताहीं ओ तो अनो तिन terms करवाई हैं सी sorry फ्रार टाइम पीरियड दे नाग example जी मैं कहांदे baby दी voice है ओधी जादा frequency दो रोंद है as comparison to adults जो वड़े हो चुक्के हूं देने या females दी female दी जेडी pitch हूं दिया हूं हूं दिया जो तो बोल दिया है as comparison to men ठीक है males दी ताह एक हिस्ते डिपेंड कर दिया अपने को frequency दिखाया हुए है high frequency है ता wavelength कियोगी shorter जड़ी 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 ठीक है लोग फ्रिक्वेंसी यह लोगर वेवलेंद अरामनल चाल रही है लंबाई वादगी लियो नेक्स अपने को थर्ड वालिटी क्वालिटी किया देखों क्वालिटी जड़ी गिटार, ड्रम, सितार, हर्मोनियम उन्ना दी जड़ी फ्रिक्वेंसी हुन दी है वेट हाँ जी जो उन्ना दी फ्रिक्वेंसी है एंड एंड एंप्लिट्यूड है इन्ना नू की कार दितता जावे जदो इक्वल कार दितता जावे ति असी मतलब पेचा कि वाज रहा है मतलब ओदे था अपनो sound the clearance हो जे इनना विछ frequency ते amplitude नो equal कार दिता जान जान दे इनना के लिए quality is the characteristics by the virtue which we can distinguish between the sound of the same pitch and loudness मतलब same सुनाई दवे pitch ते loudness की amplitude and frequency जदो यह दोनों equal हो जान पर अपना कि यह differentiate कर पाईए अलग-अलग voices नो उनुकी क्या दने क्वालिटी जी में a sound of wave guitar दी दखाई हुए ऐसी तार दी दखाई होई है चीक है जी एजीज क्लियर होई तो नो I hope ए समझ आया हूं तो नो next काल करांगे reflection दी reflection of sound reflection of sound की मतलब है तु नी दा परिवर्तन reflection दा मतलब हुंद है परिवर्तन परिवर्तन परावर्तन इतना ही पेंदा ही थिंक सो अगर कोई गलती होई ता तुसी देख लिए हूं ठीक है जी देखो light का पढ़िया होगा तुसी reflection of light की हुंदे एक surface ते कोई solid surface है हाना उस दे उपर एक light अंदी है टकरा के वापिस चली जन दी है इसमों आप reflection के ने sound है कोई भी incident light दीने पर हुं sound दी आई मतब एक sound आई ओ एक surface नाल टकराई तकरा के sound किया reflect होगी मतलब इदधर ही wait हाँ जी sound reflect होगी उसनों अपा कहा देना है reflection of sound ठीक है जो तो कोई भी तुन नी दी वेव आन दी है ओ किसे भी चीज सर्फेस ते नाल टकरां दी है टकरा के किया तो वापिस चली जन दी है एक medium प्रेजेंट है दे विच में एक एक medium दे विच मेरियम दे वापिस चली है उसनों अपा की कहा देना है reflection of sound या तुनी दा परिवर्तन जी में आपा बोल देयां कुछ कर बोल देयां था ओ साउंड आई वोल्स वगेरा ते टकराई हो ते टकराके वापिस ओगी ता ओ लोकानों की है सुना ही दिन दी है ठीक है उसनों अपा की कहा देना है तो नी दा परिवर्तन सेंटर दे विच नॉर्मल हूंद है सेम चीज है जी में आपा लाइट दा पड़ देयां क्लियर ता एस ते नाली एक चीज रिलेट कर दिया है इकको इकको जिनू गुंज भी क्या दिन देया है गुंज हुन एक ही हुन दिया है इक को एक एमे दा प्रोसेस है जिदे विच जड़ी साउंड प्रड्यूस होई है कोई भी साउंड है जड़ी पैदा होई है ओव आपनो वार वार सुनाई दवे प्रड्यूस्ड इस हाट अगें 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 आ अगें किस दी वाजन चाइखे हैं रिफ्लेक्शन वाजन alltså reflles आट विकीश क्यों है डिफ्लेक्वैक्षेद प्रड्यूस होई होई अपनो दवार सुनाई दवे उसनू आप पहाणा आदे जान्या तूसी देख्याओने ओना मौन्टेंस से जान्या लोग अपना नेम बोल दी है तम हों कि यह जो नेम है ओ अपनो वार वार सुनाई दिन देंदे है अपसं सुनके खुश उने है ओ की है इको है जदो माउंटेन ते जाने है यह अपा क्लैपिंग कर दे आँ औ से कुछ भी कर देा है माउंटेन से खुली चगा हुँद यह ता अपनी आवाज कि उढ़ो किया गुंज के ऊपिस अंधी है उसनो अपड़ कि कै देनने और गुंज के देनने या इको के देनने है क्लीयर होई अगर गल खाल किते और cracking करना शाउटिंग है कोई ताल building है याょ मांटेन्स है इसलिए गल टाइब इंटरवल हुंद है मतलब time हुंद है रियल जोड़ी sound सीगी जड़ी अपा सची मुची बोली है and जड़ी reflect होके वापिस आई है sound इनना दे विचकार at least 0.1 second की होंदा है time interval होंदा है इनना time होंदा ही होंदा ठेक है और अगर अपा गल कर यह जड़ी minimum distance है कोई रुकावर्दा या reflective surface में क्या सी ना एक टकरान वाली जो surface है जिसते टकरा रही है उसदे विचे रहा distance है ताकि अपानों इक को सुनाई दवे कटो काट अपने कोल किनना होना चाहिए 17.2 मीटर होना चाहिए ठीक है इनना होना चाहिए ताह आपनों मल्टिपल किया है reflections किया है सुनाई देने किया क्लियर होया ठीक है हुन आपनों पता है distance आपकी में निकाल दे distance is equal to speed into time यह formula पता होना चाहिए क्योंकि ताहनों question पुछ सकते है clear किसे भी तरिक किना ताहनों question बनके आ सकते है तब यह ताहनों पता होना चाहिए ठीक है जी किस किस ते अगर आप अगाल करिए जो अपने को sound है temperature ते depend कर दिया है तो नहीं ठीक है temperature ते depend कर दिया अगर temperature जादा होगा ता speed भी की होगी sound दी sound की होगी जादा यह वी में दासता हूँ कुछ terms जी में रह जन दिया है उना ना दासती है हो और किस ते depend कर दिया elasticity थे elasticity अगर जादा होगी ता sound भी की होगी sound दी जड़ी speed भी की होगी जादा होगी ठीक है एक कुछ terms यह वी ते आंच रखी हों तुसी क्लियर यह important terms ने जड़िया में दास रही है हूँ हुन reflection कर रहे हैं तो उस दिन आर कुछ और चीज़न कर लेने हैं जी में sonar देखो की full form है इस दी हुन एरी full form ते भी question बन सकते है ते वैसे भी की है sound navigation and ranging इस ते भी question बन सकते हैं तेखो एक टिकनीक है sonar की है एक टिकनीक है जेड़ी आप यूज कर दियां मतब यूज किता है कोई sound नू या ultrasonic waves नू measure करनी उनना दे distance नू measure करनी ठीक है कोई भी sound या ultrasonic wave में ultrasonic करवा चुकी है जिनना धी range 20,000 तो जादा हुन दियां इनना दे distance नू measure करन दे लिए अप सोनार यूज कर दियां clear ठीक है जी में ली अगर गालक इत्ती जावे इस दे विच की की हुन दे इक transmitter हुन दे जो transmit कर दे इक हुन दे detector कोई भी शिप या बोर्ट या बोर्ट या ठीक है तक की हुन दे देख़ए किस त्रीके नाल है आम मानलो सुमुंदर है इत थी कि या कोई चल रही है बोर्ट चीक है इस त्रीक के नाल वैसे में चोटी वाली बनाई है नीचे की है पानी आपन पता है सारा किलियर इस त्रीक के नाल है हुन की हुन दे एदे विच जे रह ट्रांस्मीटर है एक की करूगा अल्ट्रा सॉनिक साउंड वेव्ज नू सी बेड ते जानगी है अल्ट्रा सॉनिक साउंड वेव्ज ने जदो आ रही है ठीक है सी बेड मतलब आ जेड़ा उपर वाला बोर्डर है आनगी है इत्थो की होन गया रिफलेक्ट बैक हो जानगी है अपन पते है वापीस चलिया जानगी है ते एक किस दे दवारा डिटेक्ट की तिया जानगी है डिटेक्टर दे दवारा समझाएं ट्रांस्मीटर की उन्द है अल्ट्रासोनिक साउंड वेवज पे जुगा आ सी बेड तेस्ट किनारे ते इत्थो रिफ्लेक्ट होके कि यह वापीस चलिया जान गिया ते उन्हों कौन डिटेक्ट कार लूगा डिटेक्टर पता लगा लूगा एदे नाल किया अपानू एदे कि उन्द है 2D दुग्णा डिस्टेंस चीक है इन्टू वी इन्टू टी चीक है इस मेथर्ड नू की किया जान दे है इको रेंजिंग की किया जान दे है इको रेंजिंग क्लियर की किया जान दे है इस दे वीच एको रेंजिंग किया जान दे है इसनू मतब डिस्टेंस की ह दुगना एक वार गई फिर रिफ्लेक्ट बैक होकी गई ता एक या डिस्टेंस की हो गया अपने को दुगना हो जानद है इस दे विच ठीक है 2D हो गया इस तरीके नाल आपा की है फाइंड आउट कार सकते हैं सुमुंदर दी सीधी गहराई किन्नी या डेप्थ किन्नी है और नू चेक करन दे लई या मतलब इन्ना चीजां दे लई आपा की है जेड़ा ए डिस्टेंस नू माप देने वो सुनार दी मदद देना जेड़ा एदा माप दे डेप्थ माप भी जन दी है क्लियर जेड़ा वेव्ज ने न वह बिल्कुल नीचे जाके टकरां दिया ने उत्थो टकरांके वापीस आ जां दिया ने ता ओ समा अंतरा नो भी सुनार देनाल माप दे जेड़ा टाइम द डिफ्रेंस अंदर टाइम पीरियर्ड है उ तो अडेली इनक ही जानना ज़रूरी है क्लियर आई होप तो अनो एवी किया है क्लियर हो गया हो ना नेक्स्ट आप अगाल करांगे डॉपलर एफेक्ट दी डॉपलर एफेक्ट हुन डॉपलर एफेक्ट की है गुपलर एफेक्ट होंदिया जित्तों साउंड आ रही है मतलब सोर्स आउंड इक हुंद है अब्जर्वर जेडा अब्सर्व गाहरे है ठीक है हुन की हुंद है अगर मैं सोर्स वी चल रहे है ठीक है जी मैं कई ट्रेन चल रहे है या कोई भी पुलीस वाली जो कार है हुँदिय है जटी साइरन लगे हुदिय है अंबॊलेंस लगा लो कोई भी लगा लो एड चाल रही है न अप्जरवर भी ते सब्सक्राब हैूदा अपनी देज आप्पा है मूफ कर रहा है तहां कि हुंद है इस दे नाल जो तो दोनों मूफ कर देने frequency and wavelength observer दी की हुंद है change observer दी frequency भी change हुंद है ते wavelength भी change हुंद है मतलब हुन कोई भी चीज है तो उसे normal भी डेली लाइफ दे विच देख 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 कोई चीज अपने नेड़े आ रही है sound वाली तह अपनी frequency अपनी wavelength वो बदल दी रहन दी है simple जी काल ले frequency की हो जोगी higher हो जोगी जे observer की है ए पॉइंट important ने paper देविच question बंद है observer की कर देख अगर नेड़े जा रहे है source दे अगर शोर्स ते की है नेड़े जा रहे है एंड एह की है कटोगी frequency औव्यश जी काल है opposite हो जोगी कटोंगी जदो उस तो source तो आप दूर जा रहे है सिंपल जी कालना कोई मैंने कुछ भी नहीं उख्खा पोले हैं हाना तद जी में हुन कोई भी ट्रेन आ रही है अपा पटड़ी ते ख़ड़े हैं ठीक है तो जी में जी में ट्रेन नेड़े आओगी अपनी फ्रिक्वेंसी भी बदलूगी ते अपना की वेवलेंथ भी ट्रेन आ रिलेट कर दिया है मैं दस दीया किस तरह के ना ठीक है जी में जी में हुन की अपने को अगर ता मैं ट्रेन दे वाल जा रही है तप फ्रिक्वेंसी की हो रही है वदूगी अगर मैं ट्रेन तो दूर जा रही है तप फ्रिक्वेंसी की हो जूगी कटूगी ठीक है जन दे था, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जी अपना टाइम वदा दिये, तब फ्रिक्वेंसी की हो जन दिये, कट जन दिये, ठीक है, उल्ट है, क्योंकि रैसी प्रोकल में पहले ही दसता, मानलो जे train की है नेढे आ रही है तो time की है, cut दा जन्द है train नेढे आ रही है time cut दा जन्द है, तो frequency की होगी वद्धी जाओगी frequency वद्धी जाओगी अगर की है, time की है cut दा जारहा, मतलब train की आ रioned helpful नेढे नेढे आ ह exclude इस त्रीक के नाल AV relation की है इंपॉर्टेंट है ता इस थो भी कोश्चन बंदे तो अनू ए भी पता होना चाहिए है ज्यादा डिटेल देविच नहीं करांगे हिउमन इयर हिउमन इयर दी कालकरना इयर इक अपन नू पता है कन पंजाबी देविच सेंस्टीव ओर्गन्ज ने हिउमन दे जिनना था मेन काम की हुंद है साउंड नो detect करना अपने ता कपंचाना है एा डिटेक्ट करदेने ट्रांस्मिट करदेने मतलब मेंटेन बैलेंस करके लगदेने बहुत इंपोर्टन प्ले करदेए रोल फंक्शन है अबहुत इंपोर्टन अपने कोई भी बोडी और गंदे बिना मतलब अपना मतलब एक हर चीज जी में कहने इंपोर्टेंट सुन दिया है एमें एर दी भी है बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले कर दे अपनी डेली लाइफ दे विछ ते ए साउंड नो डिटेक्ट करन दे विछ आपन पते कम कर दे हुन ए एर दी अगर मैं बात गल करा एमें हुन दे मैं टाइग्राम लगाना भी तीके है हुन आपनन पते है इस त्री के नादव बने आ हुना जेडी बाहर वाला एर हुन दे आउटर एउ स्यभ्ण आपन दिख़ दे विजिबल हुन आपनों की किया ज़नदे पिन्नं पिन्न ऻन्हें कोई चोशन बन ज़न्दें मैं तो ने कहा पिन्ना फिर एह जडी sound इसने पिन्ना ने इक अठी किती है एक इस तक लेके जन्दे है एक ट्यूब दक पुन चन्द है उस ट्यूब नो अपअ ओडिटेरी चैनल के लिए औरी अज़ जडी आप सोन पाने उस कैनल तक लेके जन्द है एक सुरंग जी बनी हुंदी है चीक है फिर आपने ear भीत ऐसी एक हिस अयर ड्रम प्रेजेंट उन्दे है इत्ती ही कार ली आप इब ड्रम प्रेजेंट कर दे वह वाइब्रियेट कर दे अग्ये आजसी है इब ड्रम प्रेजेंट हो दे जिन्नों आपा काँदा शईद पड़ि असे चानीड रहता है टकरा How did he ऑननों रिस्पॉन्स करते ले ही एकी करते है वाइब्रेट पयुअ जिमेही वाइब्रेशन होई जिमेही ही वाइब्रेशन होई एकी करते ने, एम्प्लिफाई करतेने ते जेडी सांड उसनों ट्रांस्मिट करतेने अग्ये पॉनचाद इंदेने तिन बोन्स नू अग्गे जरी यह थ्री बोन्स प्रेजन ने है की नेम ने हुन्ना दे हैं मर अन्विल अब प्रणाउंसियेशन अगर कोई गड़बर होई ता प्लीज समाझ लिए स्ट्रेट आप यह तिन की अपनी को बोन्स हुन दिया ने कित्य हुन दिया ने मिडल इयर दे इन दी मिडल इयर टू दी इनर इयर अंदर ली साइड हुन दे ने ठीक है तिन बोन्स प्रेजन हुन दिया ने अंदर वाला जड़ा इयर है इनर इयर दी गल करूंगी हुन मैं इनर इयर दे विच जेड़े कोकीला हुन दे ये की कर दे ये प्रेशर सीगनल नूँ जेड़े प्रेशर दे सीगनल जान दे ये उसनों कनवर्ट कार देंदे कीदे विच इलेक्ट्रिक सीगनल दे विच इलेक्ट्रिक सीगनल दे विच की कर देंदे ने convert कार देने, छीक है, inner ear दी गल कारी है, मैं अंदर ले दी, फिर जड़ा ये inner signals हुन दे है, आवले inner signals, एक हीदे तक transmit किते जान देने अपने brain तक, कौन कर दे है, auditory nerve हुन दिये, एक, ओहो की कर दिये, येनों brain तक पुंचा दिन दिये, ते आपनू ओगल सुनाई दिये, मतलब जो आपन सुन रहे हैं, उधा ये सारा process है, बस ये तुसी main main चीज़ा, जिन्नियां, वी कौन की काम कर दे है, मैं main main crack, कि येनों अगर बहुत डीपली करूंगे तो तुसी confuse हो जोँगी, ठीक है, इत्थे ये चैप्टर की होगा, complete, I hope तो अनू प्रोपर वेदे विच समझ आयें, ठीक है, मैंनू comment section दे विच जरूर दस्यों, तो अनू आज दी class किद्धा लगी, ठीक है, जरूर दस्यों करो, प्लीज, अच्छा लगादा है, लाइक करना ना पुल लियों, वीडियो नू, शेर करो, जो वी PTAT exam दी preparation कर रहा है, या कोई वी competitive exam दी preparation कर रहा है, science related, उननू videos शेर करो, ट्यालीग्राम ग्रूप नू ज्वाइन कर दियों, प्लीज, सब्सक्राइब कर दो, जिनना ने हज़े तक नहीं किता, डिस्क्रिप्टिन बॉक्स ते विच में तौनू लिंक प्रवाइट किता है, या कार सकते हैं, तौनू थे अप्डेट्स मिल दिया रहन दियाने time to time, clear, thank you so much, thank you